उत्तराखंड में मुसलमानों को वहाँ से भगाया जा रहा है और भाजपा के लोग सीधे तौर पे ऐलान कर रहे हैं। जो उत्तराखंड में हो रहा है ये हिंदुस्तान की जनता के सामने हिंदुस्तान की लोकतंत्र के सामने बहुत बड़ा ये खतरा है और हिंदुस्तान को ये दंगे की आग में झोंक लगातार झोंक रहे हैं ताकि इनकी सत्ता बनी रहे। जब मणिपुर जल रहा था तो हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री वो कर्नाटक में चुनाव प्रचार कर रहा था। गुजरात के भीतर जो नरेंद्र मोदी का उभार हुआ था दो हज़ार दो के दंगा वाला का ही उभार था। नरेंद्र मोदी को भारतीय जनता पार्टी को आरएसएस को बजरंग दल को इन तमाम लोगों से संविधान से मतलब नहीं है।
कर्नाटक चुनाव के समय, कर्नाटक चुनाव के दौरान मोदी जी ने कहा था कि जब कांग्रेस की सरकार वहाँ आएगी तो दंगे होंगे, लेकिन हमारी सरकार आएगी तो कर्नाटक जैसे राज्यों में दंगे नहीं होंगे अगर वहाँ बीजेपी सत्ता में आती है तो। बहरहाल बीजेपी को वहाँ तो करारी शिकस्त मिली है, लेकिन उत्तराखंड और मणिपुर जहाँ बीजेपी सत्ता में है वहाँ देखा जाए तो सांप्रदायिक हिंसा हो रहा है। मणिपुर 40 दिन से ज़्यादा, एक महीने से ज़्यादा मणिपुर जल रहा है और 100 से ज़्यादा लोग वहाँ मारे जा चुके हैं। इस मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ आइसा के छात्र नेता दिव्यम हैं। दिव्यम जी, मोदी जी ने कहा था कर्नाटक चुनाव के समय कि कांग्रेस की सरकार आएगी तो दंगे होंगे, बहुत सारी बात उन्होंने कही थी, लेकिन उनका खुद का राज जहां बीजेपी गवर्नमेंट में है, सत्ता में है, मणिपुर, उत्तराखंड जल रहा है।
देखिए, मोदी जी ने कहा नहीं था, मोदी जी ने धमकी दिया था। इसको इस तौर पे कहा जाए कि मोदी, मोदी जी ने धमकी दिया था कि अगर कर्नाटक के लोग भाजपा को वोट नहीं देंगे, अगर कर्नाटक के लोग भाजपा के प्रत्याशियों को चुन करके सदन में नहीं भेजेंगे तो वही भाजपा के प्रत्याशी हार जाएंगे, तो वो क्या करेंगे तो गली गली में घूम घूम करके हिंदू मुसलमान करेंगे और दंगे करेंगे। क्योंकि देश पूरा जानता है कि हिंदुस्तान के भीतर जो दंगों का इतिहास है, चाहे आज़ादी के पहले का दंगा हो चाहे आज़ादी के बाद का दंगा हो, इसमें भाजपाई लोग और उस विचारधारा से जो हिंदुत्व की विचारधारा की बात करते हैं उससे प्रेरित, उससे जुड़े हुए लोग रहे हैं। आप देखिए मणिपुर जल रहा है, जो मणिपुर जल रहा है वह भाजपा की सरकार है। जब मणिपुर जल रहा था तो हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री जिसे मणिपुर जाकर के शांति की अपील करनी थी, वो हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री जिसे जाकर के वहाँ बातचीत करनी थी, वो कर्नाटक में चुनाव प्रचार कर रहा था। तो सवाल ये है, मसला ये है, तो पूरे अभी देखिए उत्तराखंड में क्या हो रहा है कि उत्तराखंड में मुसलमानों को वहाँ से भगाया जा रहा है और भाजपा के लोग सीधे तौर पे ऐलान कर रहे हैं कि हम यहाँ रहने नहीं देंगे। वो माइक पर ही बयान दे रहे हैं कि हमने उनको भगा दिया। ये उनको दुस्साहस कहाँ से आ रहा है? यह दुस्साहस उनको अपने नेता को देख करके आ रहा है कि, कि किस तरह से जहाँ उनकी सरकार है वहाँ तो दंगे वो करवा ही रहे हैं अपने अपने हिसाब से। बिहार में आपका सबसे बड़ा घटना है कि बिहार शरीफ में देखिए क्या हुआ, उसमें सासाराम उसमें सासाराम में गिरफ्तार कौन हुआ, भाजपा का पूरे विधायक गिरफ्तार हुआ।
सासाराम भी।
तो इन लोगों की पूरी प्लानिंग है कि हिंदुस्तान के भीतर सांप्रदायिक उन्माद पैदा किया जाए, क्योंकि उनकी पूरी की पूरी राजनीति जो है वो सांप्रदायिक उन्माद पर ही टिकी हुई है।
मणिपुर में गृह मंत्री एक तरफ़ दावा कर रहे हैं कि हमने इतने हथियार लो, लो, लोगों ने सरेंडर किए हैं।
अब वो होकर आए।
होकर क्या है उल्टा उसको अगले दिन जब खबर को देखिएगा तो बहुत सारे हथियार जो पुलिस के हथियार से वहाँ के लोगों ने लूट लिए हैं। ये आंकड़ा है और ये ये, ये खबर है। तो एक तरफ़ से सरासर झूठ बोला जा रहा है दूसरी तरह से हिंदुस्तान के भीतर लगातार उन्माद फैलाया जा रहा है कि 2024 में उन्माद में ही ये 2014 में सत्ता में आए थे। गुजरात के भीतर जो नरेंद्र मोदी का उभार हुआ था 2002 के दंगा वाला का ही उभार था। तो ये उसी तरह से पूरे का पूरा हिंदुस्तान बना देना चाहते हैं।
ये ये बहुत चिंता का विषय है, लोकतंत्र खतरे में है या फिर यूँ कहें कि इस तरीके से हर रोज़ लोकतंत्र की हत्या हो रही है। आप सोचिए कि आपको याद होगा कि गोधरा 2002 जब गुजरात में दंगा हुआ था, मुसलमानों के घर में क्रॉस लगाया गया था। ठीक वैसे ही उत्तराखंड के uttarkashi purola गाँव में मुसलमानों की दुकानों में क्रॉस लगाया जा रहा है और उन्हें ये चिताया जा रहा है कि आप यहाँ इतने फलाना फलाना तारीख को खाली करिए और चले जाइए। तो ये उस राज्य में, ये उस राज्य में हो रहा है, ये उस देश में हो रहा है जहाँ लोकतंत्र है, जहाँ बाबा साहेब का संविधान है, सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बावजूद नफरत बयानबाजी हो रही है। तो ये ऐसा नहीं लगता, ये चिंता का विषय नहीं है।
देखिए दरअसल ये लोग कुछ मानने वाले लोग नहीं हैं। संविधान की बात कर लीजिए लोकतंत्र की बात कर लीजिए ये लगातार इसको 2014 के बाद से लोग खत्म कर रहे हैं। नरेंद्र मोदी को भारतीय जनता पार्टी को आरएसएस को बजरंग दल को इन तमाम लोगों से संविधान से मतलब नहीं है। ये बार बार ये कहते भी हैं कई बार हमने देखा कि संसद परिसर में संविधान की प्रतियां जलाई गई हैं। तो ये ढोंग के तौर पर इनके सामने मजबूरी है कि बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर इस देश के अब बहुजन आबादी बड़ी आबादी अस्सी प्रतिशत आबादी के नायक हैं और देश की सिर्फ़ अस्सी प्रतिशत आबादी के वो नायक नहीं पूरे हिंदुस्तान के नायक हैं।
नायक
उन्होंने पूरे हिंदुस्तान को वन वोट वन राइट का अधिकार दिया है।
अधिकार दिया,
तो उनको पूजना इनके लिए ये, ये, ये मजबूरी हो जाती है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ़ हिंदुस्तान को ये दंगे की आग में झोंक लगातार झोंक रहे हैं ताकि इनकी सत्ता बनी रहे। क्योंकि इनकी पूरी की पूरी जो सत्ता है इनकी जो पूरी राजनीति है ये इनकी वही वही फ़सल काटते हैं। आपने देखिए कि बजरंग बली का नाम लेकर के ये ये, ये चुनाव में गए लेकिन कर्नाटक में इनको करारी शिकस्त मिला।
चुनाव
बालासोर जो ट्रेन दुर्घटना हुआ वहाँ देखिए वहाँ देश का रेल मंत्री भारत माता की जय भारत माता की जय किनारे लगा रहा है।
स्टंट कर
जहाँ जहाँ उसको और व्यवस्था करनी चाहिए थी वहाँ दुर्घटना ना हो इसके ऊपर उसको सफ़ाई देना चाहिए था उस पर जाँच करवाना चाहिए था।
उत्तराखंड में सेलेक्टिवली मुसलमानों को टारगेट किया जा रहा है। ये सिर्फ उत्तराखंड की बात नहीं है, पूरे भारत की बात है कि रंग के भेदभाव पर, बोली के भेदभाव पर lovejihaad का मामला होता है तो पूरे मुसलमान को इस तरीके से टारगेट किया जा रहा है और 2014 के बाद ये चीज़ ज़्यादातर देखने के लिए मिल रहा है।
देखिए हिंदुस्तान के भीतर जो उत्तराखंड में हो रहा है ये हिंदुस्तान की जनता के सामने हिंदुस्तान की लोकतंत्र के सामने हिंदुस्तान की जो ये नए जमहूरियत इस जमहूरियत के सामने एक बड़ा बहुत बड़ा ये खतरा है और हिंदुस्तान के लोग इसके खिलाफ खड़े हैं।
हम्म,
आपने देखा कि बिहार के भीतर हम लोग खड़े रहे फुलवारी में जो हुआ अलग अलग जगह हुआ।
अवश्य ये लोग उन्माद फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इस उन्माद का करारा जवाब इनको मिलेगा। हिंदुस्तान की जनता अपने लोकतांत्रिक मूल्य जो इन्होंने अर्जित किया है, जो हमारे पुरखों ने लड़ करके आज़ादी की लड़ाई और उसके बाद ये अर्जित किया हुआ लोकतंत्र है, इसको बर्बाद नहीं करने दिया जाएगा। उत्तराखंड के खिलाफ देश के भी अलग अलग हिस्सों में प्रतिरोध हो रहा है, उत्तराखंड में भी प्रतिरोध हो रहा है। ये चाहे जितना भी कोशिश कर ले अपनी सत्ता बनाए रखने के लिए, इसके खिलाफ संघर्ष रहेगा।
चलिए, ये थे हमारे साथ दिव्यम। आपको बता दें कि 40 दिन से ज़्यादा हो गए मणिपुर जल रहा है। उत्तराखंड के uttarkashi purola गांव में मुसलमान पलायन करने पर मजबूर हैं, लेकिन अभी तक वहां के मुख्यमंत्री मौन हैं और देश के प्रधानमंत्री जो हर बात पर हर सेकंड में कुछ इस तरह का मामला होता है तो वो ट्वीट करते हैं, लेकिन मुसलमानों के मुद्दे पर मुद्दे पर वो हमेशा खामोश नज़र आए हैं। बहरहाल आपकी क्या प्रतिक्रिया हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आप हमारे फेसबुक पेज पर हैं तो लाइक करिए, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर हैं तो सब्सक्राइब करिए। कैमरा।